अतार बड़ी कोशिश कर रही है वो बसें भी भेशती है वह हर मुद्दें पर बुखर होती है वो कितना बड़ा फैक्टर होगी आपके साथ में अच्छा लग रहा है कि कम से कम को अंग्रीस मेहनत कर रही है और कॉंग्रेस को और मेहनत करना चाहिए उत्तर प्रदेश पे द पर्टी के सभी वर्ष नेताओं से बाच्छीत के बाद यह किया है कि समाजवादी पार्टी इस बार कोई बड़ा गडवन्दन नहीं करेगी बड़ा गडवन्दन कोई बड़ा गडवन्दन समाजवादी पार्टी नहीं करेगी जो हमारे छेत्रिय दल हैं जो और दल हैं जो सामान विचाधारा के दल हैं सेकलर फोर्सिस कहें या जो बीजेपी के खिलाब लगाता लड़ते आएं कई सोशल ऐसे सवालों पर लगाता संगर्ज करते आएं उनका साथ चरूर लेगी पार्टी आप ये पहले भी साब कर चुके हैं कि सबाजवादी पार्टी अकेले अपने दब पर लड़ेगी और सरकार बनाएगी लेकिन जो दो चुनावों में आपने एक बार कॉंग्रेस से और फिर एस पी बीएस पी दोनों का घटबंदन हुआ आपको क्या लगता है उसे पार्टी को को चोट पहुंची पार्टी का अगर हम परसंटेज और बोर्ट देखें तो परसंटेज और बोर्ट में बहुत ज्यादा नुकसान नहीं हुआ है लेकिन सीटों का नुकसान हमें हुआ है मालेजी हम बहुजद समाज पार्टी चुना लड़े हम पांच रह गए और हमारे कुछ घर के सदस्थ हार गये लेकिन बहुजद समाज पार्टी की दस सीटें बढ़ गई तो परसंटेज और बोर्ट में हमारा नुकसान नहीं आप विशन 351 की बात करते हैं पहली बाती जो विशन शब्द है वो दूसरी पार्टी ने कड़ा था विशन इतना विशन वैसा तो यह जो आपका विशन 351 यह कॉण्फिदेंस कहां से आ रहा है यह मिशन मैंने नहीं जोड़ा है मिशन तो लोगों ने क्योंकि उन्हें श बने जोड़ा करके अगर इतनी सीटें जी सकती है तो समाजवादी पार्टी सभी वरगों को कहीं ना कहीं अपने साथ एजस्ट करकर के सभी जादी धर्ब को सम्मान करते हुए अगर हम चलेंगे तो 351 सीटें समाजवादी पार्टी जीतेगी आप अपने काम के साहरे पिछले चुनाओं पे उतरे थे और आपका एजेंडा बहुत साफ था कि हम रहे यह यह काम किया आप रखते थे तो इस समय योगी सरकार अपने काम गिराती है और योगी जी को तो जैसे आकड़े कंधस्त रहते हैं तो आपको लगता है कि आपका साहरा बनेगी या कुछ और नहीं चीज़े उपनेगी इस चुनाओं मैं केबल यह बताना चाहता हूं समाजवादी पार्टी का काम आज जंता के काम आ रहा है आज ही जब अख़वार खोलेंगे तो इंटरनेशनल येपोर्ट कुशी नगर का शुरुआत होने जा रह लखनू जैसी जगे पर जहां पर कैंसर इंस्ट्यूट है लोगों को कहीं भी इलाज के लिए नहीं जाना पड़ता, न दिली न मम्बई, वो येर राज चालू हो जाती, तो हमारे पूरे के पूरे, आस-पास के लोगों को कैंसर का सस्ता इलाज जो हाँ उपलब दो जात लेकिन अभी किसानों का बकाया जो है वो अभी भी किसान का नहीं थे पाये हैं अभी जो dairy plant लगए थे समाजवादी सरकार में अमूल के दो दो plant लगवाई थे एक लखनों में एक कानपुर देहात में मडर डिरी का लगा था हिटाबा में मैं जानना चाहता हूँ बीजेपी ने कौन सा मिल्क का प्रोसेसिंग का प्लांट लगा दिया है अरे कम से कम हमूल का ही लगा दे थे जो किचिन हमने बनाई थी बच्चों को लाखो लाख खाना खिलाने के लिए लखनों में मत्रा के बाद मत्रा का भी मैंने गया था देख करके आया था अक्षे पात्रा का जो किचिन मनाए कमिलिडी किचिन बहुत शांदार अच्छा लखनों में बनवाया और लखनों के बाद मैंने साथ अलग लग जिस्टिक्स में और दिये थे किचिन लेकिन बीजेपी की सरकार ने वो किचिन रोख दिये नहीं बना रहे हैं उसके लिए इसी तरह स्टियल लखनों में आ गया आपके बड़े-बड़े स्टेडियम्स बने लखनों का मैट्रो जितना बनाया था जहां तक पहुंची थी मेट्रो उससे आगे मेट्रो नहीं पहुंच पाई अखिलेश जी आप अपने बात कप्लीट करें प्लीज एए मैं गोरकपूर काई बता दूँ फाइहंडेड बेड़ हॉस्पिटल स्पेसिल्टी मैंने बताया था उससे पहले टू हंडेड़ हॉस्पिटल बनाया था जो सडग बनाई थी गोरकपूर से देवरिया और देवरिया सनीमपूर आज तक सोडले नहीं बना पाई यह सर सबय में तो S.C.L. वापस जा रही थी नी नी वो टाटा के बारे में इशु यह था कि टाटा जो उनका टाटा का जो यहां सॉफ्टर डेवल्मेंट था T.C.S. उनका क्यूंकि नॉइडा बिरिटे नॉइडा में बड़ा सेंटर बन गया है वो पूरा का पूरा सेंटर लेकिन रूमर लोगों ने ये फैला दे कि समाजवादी सरकार में इसी नहीं मैं कहता हूं कि बीजेपी से हमें बहुत साब्दान रेना पड़ेगा वो कब रूमर कब जूट क्या फैला दें वो T.C.S. ने S.C.L. हम लेकर के आए और आज भी हजारों बच्चों का भविस् आप अख्लेश जी जिसे एक तरफ बीजेपी है उसके पास आरुशंग एक सर्गठरन है एक सर्गठरन है आज सरकार है के इदर में भी उनकी सरकार है दूसरी तरफ बहुचल समाज पार्टी है जिसका कि अपना एक तरीके का वोट बैस है और वो बहुत जादा हंगामा न आपको क्या चुराओ की स्थिती बढ़ती है दीख रही है सबुचल इस थी बिल्कुल साफ है उत्तर परदेश की जंता विकास चाती है उत्तर परदेश की जंता खुशाली चाती है यहां का किसान चाहता है कम से कम उसको वो सरकार मिले जो उनकी लिए इंटर्सिक्ष तैय कॉंग्रेस साथ एलाइंस करकर के बहुजन समाज पार्टी के साथ एलाइंस करकर के यह तो सीख लिए आए कि अब जीतना कैसे है और मुझे उम्मीद है कि जिस समय हम सब का साथ ले लेंगे जिसमें हर वर के लोगों को साथ ले करके चाहिए